सवी को उसकी सासुमा एक टास्क देने वाली है दरसल उसकी सासुमा की कुछ फ्रेंज उसके घर आ रही है तो वो सवी से कहती है कि वो माराश्ट्रन खाना उनके लिए बना दे सवी तयाग भी हो जाती है लेकिन तभी वहां रज़त की एंट्री हो जाती है और जहां रजत की एंट्री होती है, जहां सवी और रजत साथ में होते हैं, वहां लड़ाई ज़रोड की शुरुआत हो ही जाती है, तो बस यहां भी असे ही हुआ, जैसे ही सवी किचन में खड़ी हुई, अपनी सासु मा के ओद्रोस को फॉलो करने के लिए रजत वहां आ जा सवी, अब सवी उससे कहती है कि ये सारे लेटर्स तुमने क्यों लिखे, तुम इतने ठरकी हो, रजत जब ये सब लेटर्स देखता है, तो वो कहता है, ये लेटर्स मैंने लिखे ही नहीं है, ये मेरी हन्राइटिंग है ही नहीं, सवी कहती है, अब बाते मत बनाओ, तब र लेकिन कहीं न कहीं उसे अच्छा भी लगने रगता है कि अमन और मिलू अब फिर से शायद एक दूसरे के करीब आने लगे हैं हलाकि रज़त को इसमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं है रज़त की नजर में प्यार मुहबत कुछ होता ही नहीं है तब ही तो वो अमन की शादी अब एक डील के हिसाब से करवाने की सोच रहा है ये बात जब सबी को पता चलेगी तो वो आग बबुला हो जाएगी रज़त की फिर से क्लास लगाएगी धीरे धीरे ऐसे ही तो इन दोनों में प्यार बढ़ेगा और ये दोनों इहीं दूसरे के प्यार में गुम होंगे ये ही सबाब देखने वाले हैं आने वाले पिसोग में